एक हीरन का बच्चा आराम कर रहा था लेकिन उसे इस बात का अंदाज़ा बिल्कुल नहीं था कि उस पर मोत का साया मंडरा रहा है और उधर एक हाइना भी सिकार की तलास में आ रहा होता है लेकिन जब तक हीरन का बच्चा कुछ समझ पाता उससे पहले ही एक अजगर मोत बन जाता है जब वे बच्चा मर जाता है तो अजदर उसे छोड़ कर चला जाता है और फिर वह दरिंदा हाई ना उस बच्चे को अपना बोजन बना लेता है और इस तरह से एक मासूम हीरन का बच्चा इन दरिंदों से जिन्दगी की जंग हार जाता है